हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope you guys are good. So दोस्तों, today topic in shell scripting हम लोग जानेंगे कि what is shell variables, right? कि Shell Variables क्या होता है। सो, हम लोग यहाँ पे जैसा कि लिखा है कि Shell Variables जो होता है गाइज, वो बेसिकली टू टाइप्स का होता है। फर्स्ट होता है रैंडम एंड सेकंड होता है UID। अब हम लोग एक एक करके जानते हैं कि ये रैंडम क्या होता है और UID क्या होता है। सो फर्स्ट हम लोग जान, पहले जान लेते हैं कि ये रैंडम क्या होता है, राइट। तो जैसा कि यहाँ लिखा है कि a random integer between 0 to 32,767 is generated, मतलब इस नंबर के बीच 0 टू इतने 32,767 के बीच में जो भी नंबर होगा वो रैंडमली मतलब खुद से जनरेट करेगा इस दो नंबर के बीच में, राइट। मतलब ये क्या होता है ना, ये एक इनबिल्ट वेरिएबल होते हैं जो कि हम लोग खुद नहीं बनाते हैं, राइट। ये ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं लिनक्स एनवायरनमेंट में, है ना। एंड जब भी हम लोग स्क्रिप्ट बना रहे होते हैं या स्क्रिप्ट बनाते हैं तो ये वेरिएबल्स को यूज करके हम लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ टास्क को परफॉर्म कर सकते हैं। लाइक आपने डाइस वाली गेम खेली होगी, वो सांप सीढ़ी लूडो वाली गेम। सो सिंपली उस गेम को अगर आपको बनाना है एज अ स्क्रिप्ट आपको यूज करके, सो आप सिंपली रैंडम वेरिएबल्स का यूज करके आप बना सकते हो, राइट। सो, आप कैसे बनाओगे? सो, मैंने यहाँ पे सिंपल सी एक कोड लिख दी है, राइट। आप इस कोड की हेल्प से, इस स्क्रिप्ट की हेल्प से सिंपली आप वो डाइस वाली गेम क्रिएट कर सकते हो। मैं आपको ये लैब में करके दिखाऊंगी, so don't worry. So I hope आप लोग को ये क्लियर हुआ होगा कि ये रैंडम वेरिएबल्स होता क्या है एंड हम लोग इसको यूज क्यों करते हैं। सो इन वन लाइन अगर हम कहें कि what is random, so random is basically a variables जो कि हमारे सेल के वेरिएबल्स होते हैं। एंड रैंडम कहाँ यूज होता है, आप बहुत सारे टास्क इसके अकॉर्डिंग परफॉर्म कर सकते हो, according, according to you, right. जैसा आप चाहते हो आप वैसा कर सकते हो। बट यहाँ पे मैं एक छोटी सी आपको एक गेम, अ, जो है वो आपको एज अ स्क्रिप्ट, मैंने स्क्रिप्ट यहाँ लिख ही दिया है, तो इसके थ्रू मैं आपको करके बताऊंगी, राइट। सो दोस्तों नेक्स्ट है हमारा, जैसा कि यहाँ पे गाइस, यहाँ पे पहले हम लोग समझ ही लेते हैं कि क्या है ये। सो गाइस यहाँ पे हैश शिबैंग बिन बैश ये आपको देना ही है स्क्रिप्ट में, ये आप लोग को पता ही है। सिंपली यहाँ पे मैंने एक लिख दिया है कि generate a number between 1 to 6, है ना। ये मैंने कमेंट आउट किया हुआ है, इसको आप यहाँ ध्यान से देखना, तो यहाँ हैश है, राइट। सिंपली मैंने ऐसे लिख दिया कि एक नंबर को जनरेट करो जो कि आपका 1 से 6 के बीच में होना चाहिए, राइट। यानी कि जब आप डाइस वाली गेम खेलते हो, जब आप लूडो छक्का खेलते हो, तो उसमें भी आप देखना कि उसमें जो गोटी रहती है ना, उसमें सिर्फ 6 ही रहता है, right, 6 5 3 2 1, right. सो वैसा ही मेरे को एक गेम बनाना है, सो मैंने यहाँ पे लिख दिया कि generate a number between 1 to 6, right.
सो बेसिकली हमने यहाँ पे एक वेरिएबल्स बना लिया नंबर, राइट। मैंने ये ऑलरेडी ये वाला जो लेक्चर है कि नंबर वेरिएबल्स कैसे बनते हैं, कि, कि, कैसे हम लोग बनाएंगे, ये मैंने ऑलरेडी वीडियो में कवर कर रखा है। अगर आपको यह नहीं समझ आ रहा है तो सबसे पहले आप उस वीडियो को वॉच कर लेना, देन इस वीडियो को देखना, तो डेफिनेटली आपको समझ आ ही जाएगा, राइट। तो मैंने सिंपली यहाँ पे एक वेरिएबल्स लिया एंड वेरिएबल्स के अंदर ये सारे कुछ को स्टोर कर दिया। क्या स्टोर किया? डॉलर रैंडम, राइट, कि कोई भी रैंडम वैल्यू आप दे दो, है ना, एक मॉड्यूल मॉड्यूल्स एंड उसके अंदर क्या किया, सिक्स प्लस वन, राइट, कि यानी कि सिक्स और वन के बीच में आप कोई भी नंबर मेरे को दे दो, यानी कि जब मैं एग्जीक्यूट करूं तो सिक्स और वन के बीच में कोई भी नंबर आ जाए वहां पे, राइट। देन मैंने यहाँ क्या किया कि ई को आपकी रिजल्ट है, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, राइट, मैंने ऐसे ही लिख दिया आपकी रिजल्ट है, राइट। एंड देन उसके बाद सिंपली मैंने इसको यहाँ पे आ, ये कर दिया, बता दिया, ठीक है। देन उसके बाद गाइज आप जब इसको एग्जीक्यूट करोगे C H mode triple seven या फिर जैसे भी आप इसको परमिशंस दोगे अपने अकॉर्डिंग, परमिशंस कैसे देना है उसकी भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, सो वो भी आप देख लेना। एंड अगर आपको नहीं आता है तो वो भी वीडियो देख लेना, अदरवाइज अगर आपको आता है तो कोई बात ही नहीं, आप सिंपली उसको परमिशंस दे देना और परमिशंस देने के बाद उसको एग्जीक्यूट कर लेना, राइट। तो सिंपली वो जो गेम है ना डाइस वाली, वो सिंपली एग्जीक्यूट हो जाएगी, राइट। सो ये मैं आपको लैब में करके दिखाऊंगी, बस यहाँ पे अभी आप समझ लो इस चीज को, राइट। देन गाइस नेक्स्ट है हमारा U I D. U I D means क्या होता है? यूजर आई डी। ये क्या करता है user ID? User ID of the user logged in, यानी कि कौन सा यूजर लॉग इन है वो आपको ये बताएगा ये स्क्रिप्ट, अगर आप ये स्क्रिप्ट को लिखते हो, राइट। सो सिंपली ये स्क्रिप्ट कुछ नहीं है, बहुत ही ज़्यादा आसान स्क्रिप्ट है। सो मैं ये भी आपको एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगी। सो सिंपली अभी समझ लेते हैं कि यूजर आईडी करता क्या है, राइट। सो स्क्रिप्ट के अंदर कुछ ऐसे कमांड है जो एडमिन ही एक्सेस कर सकता है, राइट। और आप चाहते हो वो स्क्रिप्ट रूट यूजर ही आ, ये करे, एक्सेस करे, आई मीन रन करे, राइट। सो अगर वो चीज आपको चेक करनी है कि कौन से यूजर ने उसको एक्सेस किया, राइट, सो आप ये स्क्रिप्ट की यूज कर सकते हो। आप यूजर आईडी UID का यूज से आप वो चीज पता कर सकते हो, राइट। सिंपली क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना, सिंपली यहाँ पे आप जैसे बिन बैश देते हो ये दे देना। देन उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ लिख दिया ऐसा ही कि display if the user is root और नॉट, कि हमारा यूजर क्या है, कि मैं as a Ubuntu user log in हूँ या मैं as a root user log in हूँ, या जो मैंने एक dev_safia यूजर क्रिएट किया है सो उस यूजर से लॉग इन हूँ। तो सिंपली ये मेरा जो कोड है, ये जो स्क्रिप्ट है, ये सिंपली ये बताएगा कि आप कौन से यूजर से लॉग इन हो, right. So simply U I D, user I D, right. And एक चीज और गाइस के रूट यूजर की आईडी हमेशा जीरो होती है, इस चीज को याद कर लेना कि Root यूज़र की जो UID होती है यानी यूज़र आईडी वो हमेशा ज़ीरो होती है। एंड आप एज अ यूज़र आपकी कुछ भी हो सकती है, राइट। सो वो हम लोग चेक कर लेंगे अपने इंस्टेंस पे जाके। देन गाइज हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, देखिए इफ हम लोग यूज किए हैं, if user ID is equal to zero, है ना, क्योंकि जीरो मैंने यहाँ क्यों लिखा, क्योंकि Root यूजर की जो यूजर आईडी होती है वो क्या होती है, जीरो होती है, राइट, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया। So simply user ID is equal to zero, then आप क्या करो, echo you are root, right. जैसे ये स्क्रिप्ट चलेगी और अगर आप Root हो तो सिंपली वो बता देगा कि यू आर Root, है ना, यानी कि आप एडमिन हो। एल्स अगर आप नहीं हो तो आप सिंपली बता दो you are not root, right. And then इसको fi से मैंने क्लोज कर दिया, बस इतना सा काम है। एंड ये बहुत ही ज़्यादा इजी है। सो चलिए फटाफट से हम लोग देख लेते हैं इस चीज़ को अपने इंस्टेंस पे। एंड यहाँ पे एक लाइन छूट रहा है गाइस हमारा कि example of U I D to check to, to check if the script executed with the root user और not. सिंपली वही हम लोग यहाँ पे देखेंगे अभी। सो, चलिए फटाफट से चलते हैं हम लोग अपने इंस्टेंस पे एंड वहाँ पे जाके मैं ये सारे चीज़ को आपको परफॉर्म करके दिखाती हूँ। ओके सो दोस्तों ये आ गए हम लोग अपने इंस्टेंस पे एंड यहाँ पे मैं वो सारी चीज़ को, वो कोड को बेसिकली एग्जीक्यूट करके आपको बताती हूँ। सो सिंपली यहाँ पे मैं अभी चल जाती हूँ अपने स्क्रिप्ट्स वाले फोल्डर के अंदर एंड then अभी इसको कर लेती हूँ क्लियर। उसके बाद गाइज यहाँ पे मैं सिंपली अगर अभी करूँ ई सॉरी इको, है ना, E C H O echo and then dollar symbol के अंदर मैंने यहाँ पे लिख दिया R A N D O M random, right. Then मैं यहाँ पे ए करूंगी तो यहाँ देखिए कोई भी एक रैंडम वैल्यू मैंने आपको बताया था कि उस दो वैल्यू के बीच से कोई भी रैंडम वैल्यू आपको यहाँ पे दे देगा। सो यहाँ पे ये आपको ये रैंडम वैल्यू दिया। आप नेक्स्ट टाइम करोगे कुछ और रहेगा, नेक्स्ट टाइम करोगे कुछ और, यानी जितनी बार आप करते जाओगे आपको रैंडम रैंडम यानी अलग अलग टाइप की वैल्यू वो आपको सिंपली देता जाएगा, राइट। सिंपली ये तो हो गया। एंड आपको अगर रैंडम के बारे में और भी नॉलेज चाहिए और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो आप यहाँ से ले सकते हो, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, सिंपली मैन एंड देन यहाँ पे आप लिख देना बैश, राइट। देन जैसे ही एंटर करोगे सो देन गाइज आपको कुछ नहीं करना, सिंपली स्लैश करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे रैंडम के बारे में जानना है तो सिंपली यहाँ पे रैंडम लिख देना, उसके बाद एंटर करना। सिंपली ये आपको रैंडम के बारे में यहाँ पे हर एक चीज़ बता देगा। सो आप यहाँ पे रीड करके इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। देन गाइज नेक्स्ट है हमारा कि UID भी था, राइट। तो सिंपली उसके बारे में भी अगर आपको जानना हो तो सेम ऐसा ही करना। चलिए वो भी करके आपको दिखाते हैं। अगर यहाँ से इस पेज से आपको बाहर निकलना है सो सिंपली आप यहाँ पे क्यू प्रेस कर देना, सो यहाँ से आप बाहर आ जाओगे, राइट। अब मेरे को लाइक UID के बारे में देखना है तो सिंपली मैं यहाँ पे लिखूंगी UID, D, right. Oh sorry, मैंने कैपिटल कर दिया। तो सिंपली आप यहाँ पे लिखना you, sorry बैश लिखना था यहाँ पे, राइट। तो सिंपली यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग बैश एंड यहाँ पे जाकर हम लोग यहाँ पे स्लैश एंड then मेरे को जानना है किसके बारे में, यूजर आईडी के बारे में, सिंपली UID। सो यहाँ पे आप यूजर आईडी के बारे में और भी डिटेल्स पढ़ सकते हो, राइट। देन गाइज अभी हम लोग यहाँ से, अ, इसको कर देते हैं क्विट एंड देन उसके बाद गाइज यहाँ पे मैं इसको कर देती हूँ अभी क्लियर। उसके बाद मैं यहाँ पे चलती हूँ एल एस। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरी दो फाइल्स यहाँ पे ऑलरेडी है, राइट, मैंने बना रखा है। तो सिंपली पहले हम लोग डाइस डॉट एस एच के अंदर चलते हैं। तो सिंपली मैं अभी चलती हूँ V I M dice dot S H enter करती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सेम जो मैंने आपको समझा दिया है ये ऑलरेडी, अ, अपने नोट्स में। सो सिंपली यहाँ पे वही चीज़ है एंड मैं इसको सिंपली एग्जीक्यूट करके आपको दिखाती हूँ, राइट। तो सिंपली इसको एग्जीक्यूट करना है। सो उसके लिए आप यहाँ पे सबसे पहले लिखने, कोड लिखने, स्क्रिप्ट लिखने के बाद सिंपली आप यहाँ से सी एच मोड वाली कमांड दे देना पहले, उसके बाद ही ये हरी भरी होगी, वरना पूरी वाइट ही रहती है, राइट। देन इसको पहले आप कमांड दे देना, सो ये बेसिकली हरी भरी हो जाएगी, राइट। देन उसके बाद आप सिंपली इसको एग्जीक्यूट करना डाइस डॉट एस एच करोगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या आ रही है कि आपकी रिजल्ट है सिक्स, राइट। आप नेक्स्ट टाइम करोगे तो आएगा कुछ भी, राइट, आपकी रिजल्ट है थ्री, फिर करोगे तो आपकी रिजल्ट है टू, फिर करोगे आपकी रिजल्ट है थ्री, फिर करोगे आपकी रिजल्ट है थ्री। सो सिंपली ये आपको वन से लेके सिक्स तक में कोई भी नंबर रैंडम आपको यहाँ पे ये प्रोवाइड कर देगा, जैसा कि आप लूडो छक्का में खेलते हो, राइट, सिंपली वैसा ही यहाँ पे ये आपको दे देगा। देन गाइस नेक्स्ट है हमारा, अ, UID वाला, राइट, कि आप रूट यूजर हो या नहीं हो वो चीज़ हमको पता करना है। सो सिंपली अभी मैं इसको कर देती हूँ यहाँ से क्लियर। देन मैं यहाँ पे करती हूँ एल एस। सो मैं यहाँ से चलती हूँ अभी user check dot S H में, राइट, कि आप कौन से यूजर हो अभी, राइट। सो सिंपली यहाँ पे मैं चलती हूँ अभी वी आई एम, मैं आपको एक बार कोड दिखा देती हूँ पहले। सो सिंपली कोड यही है जो मैंने आपको ऑलरेडी समझा रखा है। सो चलिए फटाफट से इसको अब हम लोग कर लेते हैं एग्जीक्यूट। तो सिंपली यहाँ पे इसको भी आप सी एच मोड वाली कमांड दे देना, उसके बाद सिंपली आप इसको यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देना। तो जैसे ही एग्जीक्यूट करोगे यहाँ पे लिखा आ रहा है कि यू आर नॉट रूट, आप रूट नहीं हो। क्यों नहीं है? क्योंकि हम तो as a Ubuntu user log in किए हैं, राइट। सो इसलिए बता रहा है कि यू आर नॉट रूट, यानी कि जो मेरा स्क्रिप्ट है वो बिल्कुल सही है। अभी चेक कर लेते हैं कि हम रूट हैं या नहीं, हम एड मतलब हमको एडमिन पावर है या नहीं। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, सूडो, उसके बाद सिंपली इस वाले को एग्जीक्यूट कर देंगे, इस फाइल को user dot check dot S H, right. So simply यहाँ पे आपको बताएगा यू आर रूट। क्यों बताया? क्योंकि मैंने यहाँ पे सुपर यूजर डू, राइट, वो वाली कमांड यूज की, यानी सूडो। तो सिंपली इसलिए मेरे को यहाँ पे बता रहा है कि यू आर रूट, आप रूट हो। एंड यहाँ पे मैं ये सूडो कमांड नहीं यूज की, मैं एज अ उबंटू यूजर कर रही हूँ काम। तो सिंपली यहाँ पे मेरे को बता रहा है you are not root. So I hope ये वीडियो आपको पसंद आया हो, एंड अगर पसंद आया हो तो वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। एंड गाइज चलिए कल फिर मिलते हैं एक न्यू टॉपिक के साथ। टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो चलिए कल फिर मिलते हैं।
और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।